सेनिक बस्ती इस्तित आवास पर विधान सभा उपनेता परतिपक्ष और चुरू विधाय का राज़ेंदर राठोड ने की जन सुनुवाई चुरू जिला मुख्याले के सैनिक बस्ती इस्तित आवास पर विधान सभा उपनेता परतिपक्ष और चुरू विधाय का राजेंदर राठोड ने मंगलवार को लोगों के अभाव अभियोग सुने इस मौके पर ग्रामिन और शेहरी चेतर से आये जन सामाने वजन परतिन युद्यों ने राठोड को समस्याओं के बारे में अवगत करवाया राठोड ने सम्मध्य तदिकारियों से दूरभाश पर चर्चा कर समस्या समाधान का प्रयास किया इस दोरान लोग लंपी स्किन डीजिज, पानी, बिजली, चिकितसा और स्वास्ते, शिक्षा, मनरेगा कारियों पारिवारिक मामले आदी को लेकर राठोड के समक्ष पहुँचे इस मौके पर राठोड ने परदेश सरकार पर लंपी स्किन डीजिज में मुवेशियों की होने वाली मौत के आँकड़ों को छुपाने का आरोप लगाते हुए कहा कि परदेश सरकार अभी तक 28,000 पश्वों की मौत की बात के रही है लेकिन ये आँकड़ा बहुत जादा ह दुर्भागया इस बात का है कि सरकार ने अब तक कोई क्रेश प्रोग्राम नहीं बनाया जगह जगह मर्द पश्वों के धेर लगे हुए हैं और केवल वी सी करने मातर से काम नहीं चलने वाला इसके लिए कोई क्रेश प्रोग्राम कोई आपाद कालिंग कोई कारिकरम या इसके लिए कोई विसेश तोर पर कोई वेवस्ता नहीं किये कोई एक्शन प्लान नहीं सिर्फ वी सी कर लेना और यह कहता ना दवाईयों के वेवस्ता करने से काम चलने वाला नहीं